हाई फ्रेंड्स बहुती सुन्दर स्वादेश टोडेयानर रेस्पीस वाले हमारे यूडूब चैनल मेल्स औंगिजेट्स विद लता खन्ना में आपका स्वागत है फ्रेंड्स आयम बहुती सरलता से रेस्टोरेंट स्टाइल क्रीमी चीजी इटेलियन वाइट सॉस वाला पास्ता बहुत कम खर्च में घर में बनाएंगे बच्चे हो यां बड़े इटेलियन वाइट पास्ता का जिकराते ही सभी के मुह में पानी आ जाता है ये white sauce pasta restaurant में बहुत महेंगा मिलता है तो चलिए देखते हैं हम इसे restaurant से भी बढ़िया और वो भी बहुत कम खर्च में घर में कैसे बना रहे हैं पास्ता बनाने के लिए हमने एक भगाउने में देल डीटर पानी लेकर उसे full flame पर गैस पर रख दिया है इसके बाद हमने इसमें एक टी स्पून नमक और आदा टी स्पून cooking oil डाल दिया है पानी में नमक और cooking oil डालने के बाद हम इसे ढख देंगे और इसमें उबालाने देंगे पानी में उबाला गया है अब हम इस गरम पानी में दो कप पास्ता डाल देंगे हम पानी में उबलने के लिए दो अलग अलग डिजाइन का पास्ता डाल रहे हैं इस पास्ता को हम भीश-वीश में चलाते हुए उबालेंगे हमें इसे खुला ही उबलना है यदि हम पास्ता को चलाते हुए नहीं उबालेंगे तो उबलने के दोरान पास्ता का तले में चिपक जाने का खत्रा रहता है फ्रेंड से दी आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ने किया है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और सही समय पर हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन माने के लिए बैल आइकन प्रेस करें पास्ता के ट्रांसपरेंट होते ही हम इसे चेक करेंगे हमारा पास्ता बोबल गया है इसे उबालने में करीब 6 मिनिट लगे हैं अब इस पास्ता को हम स्टेनर में डालकर स्टेन कर लेंगे पास्ता को स्टेनर में निकलने के बाद हम इस पर दो बोतल चिल्ट पानी डाल देंगे ताकि इस पास्ता की कुकिंग रुक जाए और ये पास्ता ज़्यादा ना उबल जाए यदि हम पास्ता पर थंडा पानी नहीं डालेंगे तो ये तूटने लगेगा और थंडा पानी डालते ही इस पास्ता की कोकिंग रुख जाएगी अब हम इसे अलग रख देंगे अब हम इस पास्ता के लिए वाइट सॉस बनाएंगे इसके लिए सबसे पहले हम कड़ाई को मेडियम फ्लेम पर गैस पर रखेंगे और इस कड़ाई में हम दो टेबिल स्पून बटर डाल देंगे बटर के मेल्ट होते ही हम इसमें दो टेबिल स्पून मैदा डाल देंगे और मैदा डालने के बाद हम गैस की फिलिम को लो कर देंगे इसके बाद हम कड़ाई के मेटेरियल को लो टू मेडियम फिलिम पर भूनेंगे हमें इस मेटेरियल का कलर नहीं बदलना है हमें इसे बस इतना भूना है कि इसका कच्चापन निकल जाए इस मैटेरियल से हलकी सी खुश्वू आने लगे हमें इसे बस इतना ही भुनना है इसके बाद हम पैन में दो कब दूद थोड़ा करके डालेंगे ये दूद उबाल कर ठंडा करा हुआ नॉर्मल टेंपरेचर का दूद है इसे पैन में डाल कर चला कर मिलाने के बाद आपको ऐसा लगेगा कि पैन के मैटेरियल में लम्स पड़ गए है लेकिन धीरे धीरे चलाते चलाते पैन के लम्स खतम हो जाएंगे हमने थोड़ा थोड़ा करके पूरा दूद पैन में डाल दिया है चलाते चलाते पैन के इस मेटेरिल के लम्स अब खतम हो रहे हैं और अब देखिए पैन के मेटेरिल के लम्स बिल्कुल खतम हो चुके हैं और ये कितना अच्छा वनकर त्यार हो चुका है इसके बाद हम पैन में 140 टी स्पून नमक, 140 टी स्पून चिली फलेक्स, 140 टी स्पून औरेगेनो और 140 टी स्पून काली मिर्च पौडर डाल कर इसे अच्छे से चला कर मिला देंगे इस सबी सामगरी को अच्छे से चला कर मिलाने के बाद अब हम इसमें थोड़ा सा ग्रेटेड मोजरेला चीज डाल रहे हैं इस पास्ता को बनाने में हम कुल मिलाकर आदा कप ग्रेटेड मोजरेला चीज का प्रयोग करेंगे वन फोर्थ कप मोजरेला चीज हमने पैन में डाल दिया है बचे हुए वन फोर्थ कप मोजरेला का प्रियोग हम बाद में करेंगे हमारी वाइट सॉस अब तयार हो गई है अब हम इसे ढखका रख देंगे अब हम एक पैन को मेडियम फिल्म पर गैस पर रखेंगे और इस पैन में हम दो टेबल स्पुन बटर डालेंगे बटर के मेल्ट होते ही हम इसमें 8-10 कली चौपट की डाल देंगे बटर में गारलिक डालने के बाद हम इसे आदा मिनट तक चला लेंगे पास्ता में डालने के लिए हमने कुछ सब्जियां चोकोर काट कर रख ली हैं अब इन सब्जियों को हम पैन में डाल देंगे सबसे पहले हम पैन में दो टेबिल स्पून प्याज डाल देंगे इसके बाद हम पैन में दो टेबिल स्पून सुट कॉर्ण दो टेबल स्पून येलो कैपसिकम दो टेबल स्पून गाजर और दो टेबल स्पून टमाटर डाल देंगे ये सभी सबजें हम पैन में डाल कर इने एक मिनिट तक पका लेंगे अब हम इसमें आदा टी स्पून नमक डाल देंगे और नमक डाल कर इसे चला देंगे अब हम इसमें आदा टी स्पून चिली फलेक्स और आदा टी स्पून औरेगेनो डाल देंगे इसके बाद हम इसमें वन फोर टी स्पून काली मिर्श पाउडर डाल देंगे ये सबी मसाले डालने के बाद हम इसे अच्छे से चला कर मिला देंगे इसके बाद हम पैन में white sauce डाल रहे हैं अगर ये white sauce रखे रखे ज्यादा गाला हो गया हो तो आप इसमें थोड़ा सा डूट डाल कर इसे चला लें और इसकी consistency सही कर लें अब इस वाइट सॉस को हम सभी सबजियों के साथ चला कर मिला लेंगे और इसके बाद हम पैन में पास्ता डाल देंगे हमने पैन में उबाला हुआ पास्ता डाल दिया है पैन में पास्ता डालने के बाद हम गैस की फिलेम को फुल करके इसे 15-20 सेकंड तक मिक्स करेंगे इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इस पर ऊपर से वन फोर्थ कप ग्रेटड मोज colonial चीज और डाल देंगे और इस मोज Freiल चीज को अच्छे से चला कर पास्ता में मिला देंगे हमारा वाइड सॉस वाला ये पास्ता फाइनली अब तयार हो चुका है देखिए पास्ता तयार होने के बाद इसका चीज कितना अच्छा खिच कर आ रहा है हमारा ये तयार पास्ता स्वाद और क्वाल्टी किसी भी लहाज से रेश्टरेंट में बनने वाले पास्ता से ज़्यादा अच्छा बनकर त्यार हुआ है ये पास्ता इतना ज़्यादा स्वादिश्ट और जवाब बनकर त्यार हुआ है कि रेश्टोरेंट में मिलने वाला पास्ता आपको कभी इसके आगे अच्छा नहीं लगेगा अब हम इस पास्ता को सर्विंग बोल में शिफ्ट कर लेंगे सर्विंग बोल में शिफ्ट करने के बाद हम इस पर उपर से थोड़ा सा चिली फ्लेक्स और थोड़ा सा ओरेगेनो बुरक देंगे फ्रेंड से आप हमारे दोरह बताए गई विदी से, ये इतेलियं वाइट सॉस पास्ता घर में बनाएं तो प्लीज हमें कमेंट करके बच बताएं आपको कैसा लगा हमें आपके अमूल सुझा और कमेंट का इंतियार रहता है फ्रेंड से दिया आपको हमारे क्रीमी चीजी स्पाइसी इटेलियन वाइट पास्ता की रेसिपी का ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक शेयर करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें बैल आइकन प्रेस करें हमारी एन सौधिश रेस्पीस के बढ़न में पले हुँँ था रवाचेंग